प्लीज सब्सक्राइब तो आर चानल और प्रेस्ट वेल वेटन पॉर लेटेस्ट एडुकेशनल वीडियोस इल्लारगो नमस्कारा, क्लासिक एडुकेशन यूटूब चनल गे तम गेल्ला स्वागता नानु डॉक्टर आर्वी चिटगुपी, क्लासिक के एडुस मत्तो आये स्टडी सर्कल धारवाडदली इतियास विशेवन्नु बोधस्ताईद्यने विद्ध्यार्थिगळे, ता वीगागले बेरे-बेरे स्पर्दात्मक परिक्षे गळिगे सिद्धतेन माड़ता इद्धिर इतियासके समंध पट्टंत साकस्टु वीडियोगलन नियु नूडिद्धिर निम्म परिक्षे तैयारिके साकस्टु सहायकवागिर बोधादु हागे मत्ते निम्म परिक्षे सिद्धतेगागी भारत द इतियासके समंध पट्टंता प्रधान शासन गळ बग्ये विशेवन्नु इंदिन वीडियोदली नान चर्चे माड़ता इदिने अधिके इदू कूडा निम्मके परिक्षे तैयासके समंध पट्टंता प्रष्णिकल आगिवे अधिके शासनके समंध पट्टंता इवंद विशेवनोडन इले भारत द इतियासके समंध पट्टंता हत्तु शासन गळ आईके माड़ि कोंडि दिने I have selected 10 questions then inscriptions which is important from your examination point of view to mainly from relating from ancient medieval periods प्राचीन काल मत्तो मध्यकाल के समंध पट्टंता इवंद शासन गळ आगिवे अधिके याव यू मुख्य शासन गळ तिर्द कोड़ोन So the first inscription we have got is the oldest inscription नम भारत द इतिहासदली अत्यंत प्राचीन शासन गळ अंधरे अशोकन शासन गळ आगिवे अशोकन एडिक्ट्स आर द ओल्डेस्ट एडिक्ट्स ओफ इंडिया अधरे इन्नों द रितियल हेड़ वेकंदरे शासन गळ अन्न केच्चु अंता रूडियन तंद इले अशोकन आगिद्धनों अउनन इले भारत द शासन गळ जनकां थेली कुड़ा इवन्द करियलागिद्धे हीगागी अउनन शासन गळ नमगे दोरक्यों अंता इवन्द मोदल शासन गळागिवे अशोकन शासन गळ अले बाल मुख्यवागी नाव नोड़ द अंदरे नमकर नाटकद इले राज्यदली राइचूर जिल्यली मश्की अले द्वरकी दंता इदू शासन गळीद्धे दिस भी मश्की एडिक्ट आशोकन वंद्ध बंडेकल में इले इव शासना इदे प्राक्रत भाशे मत्व ब्रामी लिपीयली इदे मस्की एडिक्ट आशोकन इदन हत्तोंबत्नूर हद्नेदरली चाल्स बेडन अवरू बेड़किके तंदद्दू So this was discovered in 1915 by Charles Baden इदन नावु बेड़किके बंद नंतर इले नमगे इशासनकलली अशोकन हेसर तिलद बंदद्दू So we are able to come to know the name of Ashoka in the inscriptions here after the discovery of this addict 1831 इंदले अशोकन शासनकलनू ओदलू प्रारंब वागित्तू James Principi आवाग ब्रामी लिपी मत्तु करोशिति लिपी एन्न अवन ओधिदनो अंधन इंदले नावन ओड़तिवी आशोकन शासनकलनू ओदलू प्रारंब वागित्तू आशोकननू देवानाम प्रिय प्रियदर्शिका इदो अशोकन बिर्दा आगेत्तू देवरिगे अत्यांत प्रिय नाधाउनום आवन यारंदरे अशोकनन upgraded नंगे तिल्दबरुदू इंदलू इंद द्तिन्सक्रिप्षन Here, mainly enlightens us with who was that Deva-Nam Pia Pia the Siho, that he was King Ashoka, belonging to the Mauryan dynasty. Murane Shatma na Krista Purwada Shasana वागि देदो. This is the one most important edict we have got. Ashoka na Maski Shasana. एरड़ने दागि नाउनोड़ति वी. इले, Hathigumpa Shasana. Karavella na Hathigumpa Shasana. So, this is the Hathigumpa inscription of King Karavella. Karavella नुँ, एरड़ने शत्मान क्रिस्थ पूर्वदल्ली, कलिंग प्रदेशवन आळताईदनु. He was ruling the Kalinga region. Kalinga अंदरे, इगिन ओरिसा अत्वा ओरेशिया प्रदेशवा आगि दे. आत्वा अधिके उत्कल अन्थेले कुडा इवंद करिया लागिदे. इदु नमिगे द्वरिक्किद्धू. This here inscription was found at, mainly, Udhaegiri Hills in one of the cave. अल्ले, औरी साथल्ली बर्वांत, Udhaegiri बेट्टगड़े निवे, अधरली, वंदु गुए ली इशासन नमिगे सिक्किदे. This is the Udhaegiri Hills. इदु उदेगिरी बेट्टगड़े, इदर गुए वळगड़े बंदेने निमिगे इशासन सिक्तथे. When you enter this, you come across here this inscription. इशासन नमिगे बेड़क्किगे बर्तथे. इल्ले, नाँ नोडिदेरे, this is what we see here. mainly, it just looks like the elephant here, mainly head. It is just like the head and the face of an elephant. So, it is called as Hathi Gumpa. Hathi अंधरे, आने, Gumpa अंधरे, गुवे. अधिके आगुएगे, elephant cave अन्थेड़ करितारे. That is called as Hathi Gumpa. अल्ली, इशासन नहीदे. That is where we have got this, mainly the inscription. 1820 अंधर ले, Sterling अंधरी, अधिन इदन बेड़िके के तंदु. आधरे, इदन ओधिद्धू, मत्त्यनाव नोड़ित्यू, 1830 योल्रली, Brahmi लिपी एन, इले, ओधल साध्यवाईतू. James Princip अवरेंद, अधर नंधर ले, इदन ओधलाईतू. After only it was right. But 1820, this was first noticed by Sterling. 1828 अंधरी, Sterling मुदलिके इदर उल्लेखने माडिद्धार. आधरे, इदन ओधिद्धू, 1830 नंधर, कारणा येन अंधरे, Brahmi लिपी इन्नो ओधिदिला, आसमेदली. आधन ओधिद नंधर, James Princip इवंध शासनवन्न कूडा ओधलाईतू. Brahmi लिपी मत्तू प्राकृत भाषे इदे. कारवेलन साधनेगलन तिलस्तदू. It is specific about the achievements of कारवेल. कारवेलन साधनेगल इदे इदे इदरले. नाव नूड़त्ती विदरली उट्टो सालगल इरूदू. हदनेगल सालगल. Totally 17 lines are there in this inscription. हदनेगल सालगल इवे. मत्तो, कारवेलन 13 वर्षद आलिके. क्रमभद्ध वागी, कालन क्रमवागी, गटनेगलनन कोट्टिद्धार. So, 13 years rule of कारवेल, chronologically the events have been given. The total number of lines is 17 lines. अधिक्के, हाथी कुपप शासने येनिदे, जेदी मंत्तन बग्यत्ति विद्धिकोललू, कारवेलन बग्यत्ति विद्धिकोललू, इदु वंदेवंद आधार वागीदे. नामगे, this is the only one source to know about the कारवेला's achievements. आधिक्यों, इदरले कुडा, नामगे नोड़्तिवी, आउनन जैन धर्मदकडे इद्धन ता वलुव कूडा नामगे तिलदु बरत्तते, आउनन दंडय यत्त्रिकल कूडा नामगे तिलदु बरत्तने, आउनन कैगोंड़न्ता परोपकारी केलसगल नामगे इवंद बिलिक्केगबरत्तवे. इव यल्ला विश्वगलन्न वळगोंड़ हाती गुम्प शासन, एरडने शत्माना क्रिस्थपूर्वक्के समंध पट्टन्ता शासन वागिदे, ब्रामी लिपी प्राकृत भाशे लिदे, इदो नम्म भारत द इतियास दली बरुवांता इननन्दु मुख्यवादंता शासन वागिदे, इदर नंतर इरडने शत्माना क्रिस्थपूर्वक्के समंध पट्टन्ता ब्यस्नगर शासन, ब्यस्नगर इंस्क्रिप्चन, ब्यस्नगर इस्तळ बरुवदू, मध्यप्रदेश्च दली बर्तथदे, इदनन सामन्नेवागि, हिलियोडोरस इले शासनां थेलकोड करिया लागिदे, इदननन समंध्यवागिदे, इरडने शत्माना क्रिस्थपूर्व, शुंग मंतन के बरुवांताद, आग शुंग मंतन अरस भागभद्र नागिद्धन, आउन कालदली ग्रीक रायभर्यागी, भारत के आगमिसिद, आउन आस्तान के आगमिसिदन्त, अले हिलियोडोरस, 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 was the Greek ambassador to the court of भागभद्र, who belongs to the Pushya, here mainly the dynasty which was established by Pushya Mitra Shunga, the Shunga dynasty, आउन अस्तान के ग्रीक रायभर्यागी बन्द, हिलियोडोरस, हिलियोडोरस, हिलियोडोरस was very much influenced by the Vaishnava faith, Vaishnava dharma इंद भाळ प्रभावितर आगिद्धन, अधिके अले आउन इलियोडोरस, इवन ग्रीक नागिद्धर कूड़ा मुंदे भारत द इवन्द वैष्णवा धर्मक्के मतांत नागिद्धू, he got converted to the Vaishnava faith, अश्टेयाला तन्नन तानो भागवत अन्थेड़ करत कोड़तान, he calls himself as भागवत देर, So this is the earliest inscription which mentions about भागवत और लौरड कृष्ण, Krishna न भगगे तिलिस्वांत इदो अत्यांत प्राचीन शासन भागिदे, इदरली कूड नाव नोड़तिवी, इले बलसलादंत इवन्द भाषे, the language that has been used is the Prakrath language, प्राकृत भाषे ने इल्ली कूड बलसलागिदे, ब्यसनगर शासन, इदो वासुदेव पंगड अत्वा कृष्ण पंथद बगगे तिलिस्वांत आगिदे, This is the earliest reference to the Vaishnava faith, Vaishnava dharma के सम्मंध पटन्त, इले सिगुवांत अत्यांत, हले आधारवागिदे इदो, His conversion to, here the Vaishnavism is also known from this inscription, अधे के बेरे बेरे इवंद विशेगल तिलिस्वांत आगिदे, इदन समनेवागी वंद भारत अधा प्रसिद्ध शासन दली नाव नोड़ती वी, इदे के अले गरुड स्थम्ब अन्थेड़े करे लागिदे, इदन गरुड स्थम्ब अन्थेज़े इदे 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 अधारवागिदे वी, अधु वब ग्रीक वब विदेशियू नमध्रमदींद प्रभावित्वागि अवनध्रमद के मता दुरागिद्धू, ईदु वन्दो हम्म्य विश्वेवागिते, अदक्र एपक्र हीनि ऑजी याश्वावी प्रमुख का दो, ही अगला धे, अधु वडिकां, समया टो, प्रण मतण नोटं केळू आजया मतले, इट मेबी एक क्वोष्चन अधु एफडीयले केळबोदु आत्वा नाले PSI नले केळबोदु KPSL ले कुड़ा केळबोदु अधिके वहिष्णों KPSL हेंग बरबोदांदरे वहिष्णों पंत्रदबग्य तिलसु अंता नमगे आत्ता प्राचीन शासन यावद अंधरे यी शासन ब्यस्नगर शासन वागिदे हीगे केलु बेर बेर रीत्याद अंता प्रश्णयकलन नाव नोडबोदु नंधर बरुदू रुद्रदमन नन जुनागड शासना, the Joonagad inscription of Rudhradaman, the Junagar inscription of Rudhradaman. Rudhradaman इवन शक अरसना गिदन, he was a shak king. Shaka अरसना गिदन, इवन एरडने सत्मान Krista Shaka, इवन आलिके कालवागिदे, 2nd century AD is the rule period of Rudra Dhaman and we know that he was the person who was responsible to defeat the famous king of Shatavanas Gautami Putra Sathakarani 133rdはあまり 170th habea ,Rudra Dhaman and this art was the Danke Saafan . 1st Sar把它 is the saint world. बेरे बेरे कालक्य सम्मंद पट्टंता मूरु अरसर शासनगल अत्यांता प्राचीनवाद शासन ये नोड़ती वे अदो अशोकन शासनवागिदे जुनागड शासनग अदर नंतर नाव मेल भागदले काणुवद इले रुद्र दमनन शासन आगिदे मत्य केलभागदले न मौर्यन किंग अशोका, second one is the शकचीफ रुद्रदमन, the third one is of Skanda Gupta, belonging to the Gupta dynasty. विशयन इदे नमगे आ रुद्रदमन शासना मुख्य वागिदे, the रुद्रदमन inscription is most important. ज्या कंदरे, इदो नाम भारत दली इले अत्यन्त प्राचीनवादवन्त सांस्कृत शासना वागिदे, आत्वा इदन इले अत्यन्त हले इवंद सांस्कृत शासना आगिदे, this is the ancient सांस्कृत शासना आगिदे, this is the ancient सांस्कृत इंस्क्रिप्षन, or the earliest सांस्कृत इंस्क्र अफ रुद्धर्धमन। So, this is here one of the most important thing. अध अलदे इए मूरु शासनके, all the three inscription, इए मूरु शासनके अशोकन्त गोरे, रुद्धर्धमनन गोरे, अथवा स्कंदगुप्त अन्त गोरे इए मूरु शासनदली वंद विशे भाले सामने वागी नाव काणती वे, अध ये नंदरे अले, आ जूनागड प्रदेशदली इद्धांता, चंदरगुप्त मौरेन कालदली निर्मान वादंता, सरोवर वादंता, सुधर्षन सरोवर जीर्णोध्धार मूरु अरसर कालदली अध जिर्णोध्धार आगिदे, इए शासनदली अध वुलेखन इदे, अधके सुधर्षन, इदो, अले, सरोवर, मूलता अधन, पुश्यमित्त, नाव नुर्णति वादो, अले, चंदरगुप्त मौरेन कालदली अधन, निर्मान वागिद्धो, इए गुजरात प्रदेशा तो जूनागड प्रदेश दे, गवर्नरागिद्धन, अवन इदन निर्मिसिद्धू, इदो, जिर्णोध्धार आगिद्धू, इदो, जिर्णोध्धार आगिद्धू, मुंदे, इए मूरु अरसर कालदली, हीगागी, अधो, वंधे विश इनन नाव नोड़तिवी, आलिए बरुवान्ता मुंदे इननंद अलाभाद स्थम्प शासन, अलाभाद स्थम्ब शासन, अलाभाद पिलर एडिक्ट ऑफ अशोक, अलाभाद के इग नावो प्रयाग राज्जा न फेड़ी कूड करितीवी, उत्थर प्रदेश दली, इदर मेले अशोकन शासना कुड़ाईदे दिरिज अशोकन एडिक्ट अधनन नाव अलाबाद इले अशोकन राणिय शासना थेड़ती वी करूवकी बग्य उलेकिसला आधनता शासना दो अशोकन इगे सम्मांद पट्ट दो यरणने देनिदे समुद्र गुप्तन ये सम्मा डूर्यमंतन गुप्तमंतन इले अले मुगलमंतन के शंममधघपत पट्टन घलेवे भाष एक भूडा न नोड़ती वी कर ढ Service अशोकन शासन येरोध प्राकृत्त दली समुद्रगुप्तन शासना इले संस्कृत दली मतो जांगेर शासना एडुओर परष्यन भाष साल गळिवे इदो संस्कृत भाषे लिए इदर रचनेकार हरी सेन ना आगिद्धनौ हरी सेन इस द ओथर फ्ट इंस्क्रिप्चन टोटली इट थर्टी थ्री लाइन्स लाइंग्वेज यूज्ड इस संस्कृत मत्तु इदरली समुद्धर गुप्तन नाव दंड यात्त्रे प्रधिता दली स्कृत कि कर्दणागिद्या ती बार्चनेकार हरी सेन नाव दंड रचनेकार हरी सेन यूज्ड नियुद्धर गुप्तन वागिदे, it is mainly noting about the wars of Samudra Gupta, in three categories, the wars in North India, called as the wars in Arevart, the wars in mainly the eastern part of India, here Kamarupa region, that is Assam region, and in the Dakshinapatha, that is the south, these are the wars that have taken place, Samudra Gupta न ये शासन नमिगे अवन इले दिग्विजगड़ बग्ये तिलदु कोळललो साथ्य वागिदे नंतर नाव बरते वे करनाटक दल्ली नाव नोड़ते वे तालगुंदा शासन, the तालगुंदा inscription, which is considered to be the earliest Sanskrit inscription of करनाटका, करनाटक दल्ली दर्केत अत्यांत प्राचीन सांस्कृर्फ शासन अथ्यो वण्दी इत्य हुए नाव नोड़ते यह बरूछ ता मेर नाव नोड़तें तालगंदा शासन, the which is the first, here the the Sanskrit inscription of Kannada, it is mainly the, the first Sanskrit inscription in Karnataka is mainly Thalagunda inscription. Thalagunda बर्ववदु, इदो शुमगरजियले, it comes in the Shumaga district Thalagunda. Shumaga दले बर्ववद। तालगुंदा स्थालदली, इदो अले, प्रणवेश्वर देवाले अध, यदुरगडे इरुवंता, वंद स्थम्बध मेले इदे, so in front of the प्रणवेश्वर टेंपल, we have got a pillar, on that pillar, we have this inscription, ये स्थम्बध मेले आशासना इदे, it is on this, mainly, what we have got, इदो, तालगुंदा, इदु वंदो अग्रहार वागित्तो, it was a agrahar, वंदो, वैदिक शेक्षिनिक केंदर वागित्तो, अल्ले, इस्थम्बध मेले इदे, सांस्कृत भाष्यलिदे, it is written in Sanskrit language, कुप्ज इदर कर्त्तुरु आगित्दनु, the author is कुप्ज, इदो, मत्तो, येन विशेष्णा इदे यंदे, इदर कालवन्न नावन ओडिदरे, ऐधने शत्मान क्रिस्थशक, it is a 5th century AD inscription, इदर विशेष्णा इदे यंदे यंदे, इदो, कदंब मंतन अधा स्थापने बग्या तिलस कोड़त्तदु, it speaks about the establishment of the कदंब dynasty, how Mayura sharma became Mayura Varma, Mayura sharma नू, Mayura Varma नू, हेजया आधनू, अधन इले नमगे इशासन देंद तिलस परत्तदे, ऐधने शत्मान अधा शासन वागिदे, it is a 5th century AD inscription, तालगुंदा inscription, here a very important inscription in Karnataka देर, हागे, कन्नडदा मोट्ट मदल शासनां थेले नाव करिते वे, इधने शत्मान के सम्मंदा पट्टद्धू, 5. शत्मान क्रिस्तशक कादंबरिके सम्मंदा पट्टद्धू, हलुमीडी शासन, the हलुमीडी inscription, the first Kannada inscription, इधन न नोडिदेर, हलुमीडी ग्रामदली, अधर पृतियन इड़ा लागिदे, this is what we have got a replica, it is not original, इधो शासन येनिदे, it is a replica of what we have got, अधर शासन अधर विशे येनिदे, अधर केळगड़े आधन ये वंद इले क्यत्त लागिदे, what is the, mainly the content of this inscription, it is engraved here, इधो हलुमीडी ग्राम, बेलूर तालूक, हासन जिल्यले लिबरवंत, अल्ली इदन इड़लागिदे, आधर इए मूल शासन येनिदे, the original inscription, today we have got it at the art gallery in बेंगलूर, बेंगलूर अधर आर्ट गैल्री, वेंग्टप आर्ट गैल्री येनिदे, अल्ली इए मूल शासन येनिदे, the original inscription is in that art gallery बेंगलूर, बेंगलूर अधर आर्ट गैल्री आधर आधर निटल्याविदे, इदो कन्नडद, अल्ले कन्नडदली इदे, मत्तु आदर कालक्यलू विद्वमासर हेळत्तार, आधो 350 क्रिस्थशक्क आगित्तो, अधर नाकनेशत्तमान द कोनेएल्ली आषासन वागित्तो, इफ बिलोंगिंग तो फोर्थ सेंचुरी एडी नाकने शत्मान क्रिस्त शकक क्या अधु समंध पट्टंता शासना थेड़िदेरे कन्राड था मट्टमदल शासन मत्य नाव बदलामने माड़बे काक्त थे हलमीडी नाव तालगुंड शासना थेड़बे काक्त थे अल्ली इथीचिगे सिक्कंता वंद शासना थे अधु के अधु विशे नेरि पेड़िए आधु रे इगल कुडा नाव हलमीडी नाव इगा मट्टमदल कन्राड शासना थेड़िव इदु अधु अधु दान शासना थेड़िदे इड़बे काक्षी आधु अधु अधु what is the importance of this inscription, it helps us to trace the antiquity of Kannada language, Kannada भाषय प्राचीनते तिड़द कोल्ल के अधु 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 के अधु अधु महत्व आगिदे 566 कृस्तशक योन आलिध कालावधी आवन कालावधी यल्ली इवंद क्यात्स अवन क्यों था ना समनेवागे बदामी कोल्ड़ शासना थेड़तर् एट अलसो गॉल्ड अज बदामी क्लिफ इंसक्रिप्शन इप्टि येनिदे इभागद अप्लोनी ये अ शासन बदामी क्ल कोटे ये निर्मान दबग्य हरत दे, it speaks about the construction of the fort of Vatapi, अश्टे अल्ला वंदने पुलिकेशिवो, हिरन्यगर्ब यद्यवन्नु कोडा माडिध बग्य इधरली उल्ले के दे, it is also mentioning about his performance of हिरन्यगर्ब sacrifice, so that is what important, so mainly that fort construction, आ कोटे निर्मान, इभाग ये नोड़त दे, this is the fort region, कोटे भाग ये निदे, it was mainly built during the time of पुलिकेशिदे first, अधा इल्यगर्ब कोड़ इधरली बुर्वन्ता शासन वाग इदे, this is actually the region where you have got that inscription, आ शासन इरुवा भाग येदू, this is the inscription where you can find that, Sanskrit भाषे लिदे, it is in Sanskrit language, वंदने पुलिकेशिगे सम्मंधपटन्ता शासन, this is another very interesting here, mainly at Aivalli, Aivalli येल्ली इल्ये नमेगे दुरिकिद्धन्ता वंदु शासन अंधरे, यरडने पुलिकेशिया Aivalli शासन, the Aivalli inscription of Pulikeshi second, Aivalli शासन, इदो Aivalli येल्ये बरवंत, Meguthi देवालिये गोडे मेलेदे, this is Meguthi Temple, इदो Meguthi देवालिये गोडे मेले, इदना क्यत्त लागिदे, it is here carried out, here are engraved on the outer wall of Meguthi Temple, Meguthi देवालिये धोर गोडे मेले इए शासन वन्ना क्यत्त लागिदे, इए शासन, Aivalli शासन आंते एनुदे, the Aivalli inscription, इदरले साउस्कृत भाषे वन्न बढ़स लागिदे, 556 शालिवान शके दली इदना क्यत्त लागिदे, the date is 556 शालिवान शक, अंधरे, अधके 78 नाव शेर्सकोंड़े, अधो 630 नाकु क्रिस्त शका आक्त दे, 68 शेर्सकोंड़े, you have to add 78, it comes to 634 AD, अंधरे, 670 शासन आकर वरिगो, इम्मडी पुलिकेशिया, युद्धगड़े एनिवे, अधन इए शासन दली हेड़ लागिदे, it has been mentioned in this inscription, अईवल्डी inscription, अष्टेयला, बदामी चालुक्यर, वाउशावली कूड़े कोड़ लागिदे, हागे इजैन जिनालय, अथ्वा जैन बसतीय निर्मान, मेगुती देवाले था निर्मान कोड़ नाव इदरली हेड़बोदु, अधके इदु, इम्मडी पुलिके पुलिकेशिय, दंडे यात्र तिलदु कोड़े नामगे भाळ मुख्य वागिवे, क्रमा बद्ध वागि अवन, दंडे यात्रगलन नोडबोदु, we can see chronological order of the wars of पुलिकेशि, the second, so very important inscription, here which belongs to, here, बदामी चालुक्यर, बदामी चालुक्यर, गे सम्बंध पट्टदु, आर 1564 शालिवान शक्क अंत अधरल नमिक सिक्त अधे, अधे के 158 सेर्स कोंड़े, 634 शक्क, इदो, शासन द कालवागिदे, this is what is the, mainly, here, the inscription, the last inscription, कोने शासना इदो, इदो, उत्तरमेरु शासन, चोलरिके सम्मंध पट्टदु, हत्ने शत्मानद्दे, it is the, here, mainly, 10th century inscription, belonging to the Chola period, the king to whom it belongs is Paranthakadhi 1st, अले, राज, वंदने Paranthakadhi 1st, अले, राज, वंदने Paranthakadhi 1st, अले, राज, वंदने Paranthakadhi 1st, was the king, अवन, इले, उत्तरमेरु, इदेवाले, गोडे मेले, अधन, इवन्दु केच्चिद अने, भाशे यनिदे, अले, तमिल भाशे यलिदे, शासन, भाल, उद्धवागिदे, एटेस, on the whole, here mainly the wall, you can notice, what is the importance of Uttarmeru inscription, इशासन, अधन, अधन, इनिदे, it is from this inscription, we come to know the Chola Village Administration, चोलर ग्राम आड़ल्थ अदभग्यो, नाउत्धी लधीकोलपोथा जोलरतो Venis, निदे, अधन, अधन, इनिदे, अधन, आढखन निदे, उद्धवाद शासन वागिदे, it is very long inscription because it narrates how the village, here mainly administration was carried out which was here having the nature of local self-government. It explains about how the elections were conducted, what were the qualifications required for the candidates standing for the elections. All this here information is given. It's a very long inscription. It is in Tamil language. Tamil भाशियली बर्वांत उत्तर मेरु शासन, हत्ने शत्तमानत शासन वागिवे. हीगे इवो इले भारत दली बर्वांत अधरली मुख्य वागि प्राचीन मत्व प्रारंबिका मध्य कालदली बरुवांत अधरो शासन गळणना आयके माड़िकोंडू अधर महत्त्वाद विशेगळ येनिवे अधनन तमिगे तिलिसीद्धिने इदू नेमिगे परिक्षके सहायकवागि इरत्त दे अधके बुम्मरोहंत आगी वंद परिक्षे अधो केपीसी मेंसागर बोदू मेंसनली कुडा इदर बग्ये केलबोदू उत्तरमेर शासन प्रामुकत्ते अनन बग्ये बरीरी वंद नूर शब्दगलली आग्ये ओध्ये आधर बग्ये केलव महित्ति कळणन कोट्टि देन्नेमगे आग्ये ग्वन इसाम इन्सक्रिप्षन इदू यही अदो आग्ये परिलिम्स एक्जामिनेशन प्रिक्षे बर्त दे PSI परिक्षे बर्त दे अधरली युव एल्ला शासनगल मुख्य वागिवे हीगागी इए शासनगलिके सम्मंद पट्टन्ता इवंद वीडियोंन इले माडिद्धिने तमेगे परिक्षेके एनन त्यारी माड़ता आईदिरे अधु सहायकवाक्त देन थेले तिरदु कोंडो इल्लिके नन्न इवंद वीडियोंन मुख्य ताईदिने मत्ते इन्नोंद इले इत्यास के सम्मंद पट्टन्ता विशेवनन आईगे माडिकोंडो परिक्षे दिरिष्टी इन्द इरुवंता महत्त्वातंता विशेवनन तेगत कोंडो मत्ते नान बर्तनी अल्लिवर्गो नमस्कार मत्त्व क्लासिक यूटूब चनल लन्नों नोड़ता आई रिए यल्लरगो नमस्कार प्लीस सब्स्क्राइब तो आर चैनल और प्रस्ट बेल विटन पॉर लेटेस्ट एडुकेशनल वीडियोस